एक करमचारी अपने बोस के पास गया और बोला साब मेरे को ना कुछ दिन की छुट्टी चाहिए अब बोस था थोड़ा सा खडूस टाइप का सोचा यार क्यों ना इसको थोड़ा सा परिशान कर लेता हूँ और करमचारी को बोला बाई देख छुट्टी तेरे को ना एक एक इंडिशन में मिलेगी यह बता कटपपा ने बाहु बली को क्यों मारा करमचारी बड़ा चलाग था बोला साब मैंने अभी तक बाहु बली सेकिंड देखी तो नहीं है लेकिन लोगों से सुना है कि बाहु बली ने कटपपा को छुट्टी नहीं दी थी पत्टी पत्टी आपस में बाते कर रहे थे पत्टी कह रही थी जी कि तुम बहुत मोटे हो गई हो पत्टी कह रहा था कि नहीं तुम बहुत मोटी हो गई हो अब उदर पत्टी अपने बचाव में कहने लगी जी मैं तो मा बनने वाली हो इसलिए मोटी हो गई पती भी बोला तो मैं भी तो बाप बनने वाला हूँ फिर जंडू की गरवाली अपने माई के गई हुई थी अब वहाँ उसका मन नहीं लगा और उसने जंडू को लगा दिया फोन और कहने लगी कि जिया आपके बिना तो मेरा जी नहीं लग रहा जंडू बड़ा उस्यार था तो रंद बोला रे पगली जी नहीं लगता तो स्टार और सोनी लगा कर देख ले वो भी दोनों बहुत अच्छे चैनल है आज कल बरसात का टाइम है तो एक दिन जंडू के मोबाइल में नेटर गाइप हो गया जंडू मोबाइल रिपेर सोप पर गया और बोला बाई मेरे मोबाइल में नेटर ग नियारा एक बार देखना इसको दुकानदार ने मोबाइल देखकर बोला बाईजाब ये तो खराब मोसम की वजए से है अब जंडूगा हो गया दिमाग खराब और बोला भाई ये ले 500 रुपय और डाल दे नया मोसम सास्त्रों में एक बड़े ज्ञान की बात लिखी भी मिली आज मुझे लिखा था मा और बीवी को कभी विश्वास प्लाने के जरुरत नहीं होती क्योंकि मा कभी सक नहीं करती और बीवी कभी यकीन नहीं करती इसी तरह के और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट लिखें धन्यवाद